चलिए आज की सच कहानी बदला साक्षी का ये भूतिया कहानी आप लोगों को सुनने में और यहाँ देखने में बहुत मज़ा आने वाला है, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा नहीं। तो जल्दी से चलते हैं बदला साक्षी का ये स्टोरी देखते हैं। वैसे तो मैं रात के 12 बजे के बाद कहीं बाहर निकलता नहीं हूँ। उस दिन मेरी नाइट ड्यूटी थी और बाद में थोड़ा काम भी था, तो वह सब करते करते रात के 12 बज ही गए। अब घर जाना है तो फिर सुमसाम रोड, अंधेरा, यह सारी चीज़ें मुझे झेलनी थी। वैसे तो मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता है, बीबी से कभी-कभी झूठ बोल लेता हूँ, लेकिन तो सच तो ये है कि मैं भी अंधेरे से बहुत डरता हूँ। वैसे वह दिन शायद से अमावस का दिन होगा। बहुत सन्नाटा था और काला घना छाया, जैसे पूरा आसमान काला काला और अंधेरी रात भी बहुत डरावनी लग रही थी। उसी के कारण मैं डरा हुआ था, इसलिए जल्दी जल्दी घर जाने के लिए जितना हो सके उतना जल्दी चलने की कोशिश कर रहा था। थोड़ा आगे जाने के बाद मुझे रोने की आवाज़ आ रही थी। अब मैं ड-, बहुत डर गया, क्योंकि बहुत सारी डरावनी मूवीज़ देखी थी, बहुत सारी डरावनी किताबें मैंने पढ़ी थी। उसमें चुड़ैल हमेशा आने के पहले रोती है, यह मैंने सुना था और पिक्चर में भी देखा था। तो कहीं मेरी ज़िंदगी में अब कोई आगे चुड़ैल इंतज़ार तो नहीं कर रही, ये सोच के मेरे कदम बढ़ा रहा था और हनुमान चालीसा बोल रहा था। जैसे जैसे मैं आगे जा रहा था वैसे मेरी आवाज़ बड़ी होती जा रही थी, रोने की आवाज़ छोटी हो रही थी। हनुमान चालीसा के कारण शायद अब मुझे उसकी आवाज़ बिल्कुल बंद आना बंद हो गया था। मुझे लगा चुड़ैल डर गई और मैंने और ज़ोर ज़ोर से हनुमान चालीसा बोलना शुरू कर दिया। और आगे गया, एक मोड़ आया। मोड़ के बाद मैंने पीछे भी नहीं मुड़ के देखा, क्योंकि बीवी ने बोल रखा था कुछ भी हो जाए ऐसी हालत में कभी पीछे मुड़कर मत देखना। धीरे धीरे चलते हुए और आगे निकल पड़ा। रोने की आवाज़ पूरी तरीके से बंद हो चुकी थी। वैसे अब मैं बहुत खुश हो गया। मैंने हनुमान चालीसा बंद कर दिया पढ़ना, भगवान का नाम लेके धीरे धीरे आगे चलने लगा, क्योंकि मुझे बहुत बुरी तरीके से थक भी गया था तो धीरे चल रहा था। एक लड़की सुनसान रोड पर एक कोने में बैठी मैंने पाई। पा जाने की पास जाने की हिम्मत तो नहीं हुई, फिर भी मैंने उसे आवाज़ दिया, बेटा क्या हुआ, आपका नाम क्या है, आप कौन हो? उसने पहनी हुई जीन्स और छोटे टॉप के कारण मैं यह पहचान सकता था कि वो लड़की जो रो रही है वो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह नहीं तो सोलह वर्ष आयु की होगी। फिर से मैंने ज़ोर से आवाज़ लगाई, शायद उसे सुनाई नहीं देता होगा, इसलिए मैं और आगे चला गया उसके पास। वहाँ जाने पर जाने के बाद मैंने उसे फिर से बोला, बेटा क्या हुआ, मेरी तरफ देखो, मुझे बताओ तुम्हें क्या हुआ है, तुम्हारी मैं मदद करना चाहता हूँ।
जैसे मैंने तुम्हारी मदद करूँगा ऐसे बोला, वैसे वह तुरंत मेरी तरफ देखने लगी। वो बहुत आश्चर्यचकित हो रही थी। क्या सचमुच आप मेरी मदद करना चाहते हैं? उसने बड़ी ही धीमी आवाज़ से मुझसे बात की। हाँ बाबा हाँ, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। पहले यह तो बताओ कहाँ रहती हो और तुम्हारा नाम क्या है? मैंने उसके सर पर हाथ रखकर उसको पूछा। अंकल, यह बोलते समय उसकी आंखों से पानी आ रहा था और फिर वह मेरी तरफ देखकर बोली, बहुत अच्छा लगा, कोई तो इंसान मेरी मदद करना चाहता है। क्यों बेटा, ऐसे क्यों बोल रही हो? तुमने कभी किसी से मदद ही नहीं मांगी होगी तो दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं है जो किसी औरत और तुम्हारे जैसे छोटी बड़ी लड़की को मदद ना करे। ऐसे मैंने धीरज देते हुए उसे बोला। नहीं अंकल, मैंने बहुत सारे लोगों से मदद मांगी लेकिन किसी ने मेरी मदद नहीं की। आप ही पहले इंसान जो मेरी मदद करना चाहते हैं, वह अपने आंखों के आंसू पोंछते हुए बोली। उसकी बातें सुनकर मुझे तो बहुत ही आश्चर्य हुआ, लेकिन फिर भी शायद कुछ हो सकता है, कुछ ऐसी मांग रही होगी जो किसी को देना उसे पॉसिबल ही नहीं। फिर भी मैंने उसे धीरज करके उसे पूछ लिया, तुम्हें तुम एक बार तो मांग के देखो। नहीं, रहने दीजिए, आपने इच्छा प्रकट की, यही मेरे लिए बहुत हो गया। मैं अपनी खुशी, अपनी मदद खुद कर सकती हूँ, कर लूँगी अंकल। आपको बहुत लेट होता होगा, आंटी आपकी राह देख रही होगी, वह अपने आप को संभालते हुए बोली।
यही कहीं पास में रहती हो क्या बेटा? चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ तुम्हारे घर। वैसे मैं भी अकेला हूँ, मुझे भी डर लग रहा है, शायद तुम्हें भी डर लग रहा होगा, इसलिए दोनों को सहारा मिल जाएगा। चलो उठो, चलो मेरे साथ चलो। ऐसे कहते हुए मैंने उसका हाथ अपने हाथों में पकड़ लिया और उसको उसके घर कहाँ है उस दिशा में चलो ऐसे बोला।
वैसे तो मैं यही पास रहती हूँ अंकल, चलिए मैं मेरा घर भी दिखा देती हूँ। ऐसे कहते हुए उसने एक घर की तरफ मुझे चलने के लिए बोला। एक घर के सामने आकर रुक गए और वहाँ पर रुकने के बाद वह बोली, यह मेरा घर है अंकल, धन्यवाद, अब आप जा सकते हैं, मैं अपने घर पहुँच गई हूँ। ऐसे बोल के उसने बाय करने के लिए हाथ भी ऊपर कर दिया। अब मैं क्या कर सकता था, मैंने भी उसे बाय बोला और आगे की तरफ निकल पड़ा। पर चलते समय मुझे यह ध्यान आ रहा था उसके हाथ बड़ी बुरी तरीके से ठंडा लग रहे थे। इतनी ठंड तो किसी मरे हुए आदमी की, मतलब मरने के बाद भी लगती है। मैंने अपने हाथ से अपने सिर पर एक ज़ोर से थप्पड़ मार लिया और भला कहीं कभी कोई किसी मरा हुआ आदमी मेरे इतना अच्छे से बात करेगा? इतनी छोटी उम्र में कौन उसे मारेगा? कौन मरी, कैसे मरी होगी? बिल्कुल मैं कब कुछ सोचता हूँ, यह सब टीवी ज़्यादा देखने का नतीजा है।
थोड़ा और आगे जाने के बाद इतनी सुनसान रात में वह लड़की बाहर खड़ी थी। जब मैंने उससे आ, किया बाय किया तो घर में से कोई नहीं बाहर निकला और उसके पापा से भी उसने नहीं मिलवाया। सोलह सत्रह साल की लड़की अगर रात को घर नहीं आए तो कैसे चिंतित होते हैं लोग, वो उसे पता था। और उसके घर का लाइट भी नहीं लगा था, कोई राह देखने के लिए बाहर भी खड़ा नहीं था। कहीं वो लड़की मुझसे झूठ तो नहीं बोल रही थी। ऐसे भी हो सकता है जिसको मैं जिस लड़की को समझ रहा हूँ वह लड़की थी कि नहीं, सचमुच में क्या भूत थी। शायद से अब से मुझे पता करना पड़ेगा कि वह लड़की थी कि भूत थी। अब मैं बुरी तरीके से डर गया था, घर की तरफ जल्दी जल्दी जा रहा था। पीछे मुड़ने की इच्छा हो रही थी, उसके घर की तरफ देखने की इच्छा हो रही थी, पर फिर भी मैंने पीछे मुड़ के मैं देख ना सका। जैसे मैं डरा हुआ घर में गया, बीबी तो राह देख रही थी, लाइट घर का चालू ही था। मेरे दोनों बच्चे इतनी रात होने के बावजूद भी अभी तक सोए नहीं थे, मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मेरे बीबी ने यहाँ तक कि खाना भी नहीं खाया था। मैंने उसे कुछ भी नहीं बताया। जब तक कि खाना नहीं खा लेंगे, बच्चे नहीं सो जाएंगे और हम पति पत्नी ही रहेंगे, तब मैं ये सब चीज़ें उसे बताऊंगा, ऐसा मैंने सोचकर चुप ही रहना पसंद किया।
इस कहानी का अगर आपको सेकंड पार्ट देखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं दूसरा पार्ट जल्दी से जल्दी भेज सकूँ।